अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो आज हम बनाने जा रहे हैं chicken sukka और बन पराठा। बहुत ही टेस्टी ये रेसिपी बनकर तैयार होती है। इसे आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। हमारी रेसिपी पसंद आए तो इसे पूरा देखिए। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ हमने लिया है 700 ग्राम चिकन। चिकन को अच्छे से धो लिया था, उसमें हमने डाल दिया आधा छोटे चम्मच नमक, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। इसे डाल के मिक्स करके रख देंगे 10 से 15 मिनट के लिए। और तब तक हम पराठे के लिए आटा लगा लेते हैं। तो यहाँ हमने लिया है दो कप मैदा, उसमें हमने आधा छोटा चम्मच नमक डाल दिया है और उसको नॉर्मल पानी से हम अच्छे से सान लेंगे। जैसे हम आटे का रोटी के लिए डो लगाते हैं उसी तरह से हम इसको सान लेंगे। बहुत ज़्यादा टाइट नहीं रखना है, सॉफ्ट डो लगाना है। तो इस तरह से हमने थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको सान लिया। उसके बाद ऊपर से थोड़ा सा तेल लगा के और इसे एक बार और सान के अच्छे से उसके बाद इसे हम ढककर रख देंगे। और उसके बाद हमने कढ़ाई चढ़ा दी है गैस पे, उसमें डाल दिया है दो से तीन बड़े चम्मच तेल और ये दो मीडियम साइज़ के प्याज को हमने बारीक बारीक कट करके ऐसे डाल देंगे। इसे गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो प्याज हमारी गोल्डन हो चुकी है, इसे हम निकाल लेते हैं एक बर्तन में। और उसी कढ़ाई में हमने तेल डाला है, एक चम्मच और डाल दिया, पहले ही तेल था उसमें एक चम्मच अदरक लहसुन का अदरक बारीक चॉप करके और एक चम्मच लहसुन बारीक चॉप करके डाल दिया है, आठ से दस कड़ी पत्ते और एक बड़े साइज़ का टमाटर उसको कट करके डाल दिया है, तीन से चार हरी मिर्च को बीच से कट करके डाल दिया है और इसमें आधा छोटा चम्मच नमक डाल के और इसे अच्छे से चलाते हुए पका लेंगे जब तक टमाटर हमारा सॉफ्ट नहीं हो जाए। और उसके बाद इसमें मसाले डाल देंगे। तो एक चम्मच है हल्दी पाउडर, दो बड़े चम्मच है धनिया पाउडर, एक चम्मच है लाल मिर्ची का पाउडर और एक आधा चम्मच है कश्मीरी मिर्च का पाउडर। इसे डाल के मिक्स कर लेंगे, इस तरह से चला देंगे। उसके बाद इसमें एक बड़ा चम्मच पानी डाल के इसे हम मसालों में मिक्स करेंगे ताकि मसाले हमारे जले नहीं। और उसके बाद आधा चम्मच डाल देंगे गरम मसाला पाउडर और आधा चम्मच डाल देंगे काली मिर्च कूटी हुई। डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। टमाटर को अच्छे से हम सॉफ्ट होने तक मसालों के साथ पका लेंगे। तो मसाले हमारे अच्छे से भून चुके हैं। उसके बाद हमने जो चिकन मैरिनेट करके रखा था उसको इसमें डाल के अच्छे से भूनेंगे। तो दो तीन मिनट हम इसको अच्छे से मसालों के साथ तेज़ आंच पर भून लेंगे। और उसके बाद ढक्कन लगा के हम इसे पाँच से दस मिनट मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे ताकि चिकन हमारा गल जाए। और उसके बाद हम आटा जो हमने मैदा सान के रखा था उसको हम इसका इस तरह से बड़ा बड़ा सा थोड़ा सा पेड़ा बना लेंगे। जैसे हमें पराठा बनाते हैं उसी तरह से हमने इसको बहुत छोटा छोटा पेड़ा नहीं लेना है। और उसके बाद हमने पांच पेड़े तैयार किए हैं, इसको बना के और इसमें ऊपर से थोड़ा सा तेल लगाकर उसे ढक के रख देंगे थोड़ा देर के लिए। और उसके बाद चिकन हमारा पकते हुए दस मिनट हो चुका है, चिकन अच्छे से हमारा गल चुका है। और उसके बाद जो हमने प्याज फ्राई करके रखी थी ऊपर से डाल के इसे मिक्स करेंगे और अच्छे से इसको भुनेंगे। तो इसे बहुत ही अच्छे तरह से भुनना है। प्याज हमारी दो से तीन मिनट तक पक चिकन में पकी और प्याज भी अच्छे से सॉफ्ट हो गई। उसके बाद हमने इसमें एक मुट्ठी बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दिए हैं और आठ से दस कड़ी पत्ते डाल के और इसे दो से तीन मिनट तक और पका लेंगे। और उसके बाद हमने जो पेड़े बना के रखे थे इसका हम पराठा बनाते हैं। तो इसे हमने इस तरह से फैला के पहले हाथों से, उसके बाद इसे बेलन से अच्छे से बेल लेना है। तो इसे एकदम पतला बेलना है, एकदम ट्रांसपेरेंट की तरह इसे हम एकदम पतला बेलेंगे। जितना पतला हो सके उतना ही पतला बेल सकते हैं, अगर थोड़ा बहुत फट भी जाएगा तो चलेगा। तो इस तरह से इसको हमने बेल लिया है, देखिए कितना पतला हमने बेला है। और उसके बाद इस तरह से हम इसको पकड़ के इस तरह से लच्छे देते हुए इसको हम उठा लेंगे। तो देखिए कितना अच्छा से इसमें लच्छे बने हैं। और उसके बाद इस तरह से करके फिर हाथों पे थोड़ा सा तेल लगाएंगे और इसे हम इस तरह से गोल गोल करते हुए इसका पेड़ा बना लेंगे वापस से। तो ये देखिए कितना अच्छा इसमें लच्छा दिख रहा है। तो इसी तरह से हमने सारे पेड़ों को बना के रख लेना है। और उसके बाद इसे हाथों से इस तरह से हल्के हल्के से दबा के और उसे फैला लेना है। उसके बाद हमने ताव, तावे को रख दिया था गैस पे गर्म होने के लिए। मीडियम फ्लेम पे इसको हमने रखा है। उसमें एक चम्मच तेल डाल के और पराठे को हमने डाल दिया। तवा हमारा छोटा है इसलिए हमने एक एक पराठे करके सेके हैं। आपका अगर बड़ा तवा है तो आप दो तीन एक साथ सेक सकते हैं। तो इसे हम लो फ्लेम पर पकाएंगे इस तरह से गोल्डन होने तक दोनों साइड से अच्छे से सेक लेंगे। देखिए कितना अच्छा सा इसमें क्रिस्पी होने तक मैंने इसको अच्छे से सेक लिया है। कितने अच्छे इसमें लच्छे बनकर तैयार हुए हैं। तो ये देखिए हमारा सुक, chicken sukka और बन पराठा बनकर तैयार हुआ है। आप लोग भी ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। आप इसे लंच में, डिनर में बनाकर सर्व कर सकते हैं। बहुत ही ये टेस्टी रेसिपी बनकर तैयार होती है। हमारी रेसिपी पसंद आए तो हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।